हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं जितेंद्र अजमेरा The Crazy Programmer की तरफ से। आज वाले वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं Cartesian Product या CrossProduct, ठीक है। इससे पहले हमने जितने भी वीडियोस बनाए हैं जो कि रिलेशनल अलजेब्रा से जुड़े हुए हैं, जैसे कि select, project, rename, set difference, union, उन सब के वीडियोस के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। I personally suggest कि आप वो वीडियोस देख लीजिए ताकि आपको रिलेशनल अलजेब्रा क्या होती है समझ में आ जाएगी। तो अब हम शुरू करते हैं। तो हमारा आज का जो operation है वो है कार्टेशियन या क्रॉस operation, ठीक है। इसके अंदर ये इसका मैथमेटिकल फॉर्मेशन है आर क्रॉस एस, इसका सिंबल क्रॉस का ही होता है, ठीक है। एंड are और एस जो है वो हमारे रिलेशन या टेबल्स हैं, ठीक है। अब ये काम क्या काम में आता है, जिन भी दो टेबल्स के ऊपर इसको अप्लाई किया जाता है उन दोनों टेबल के सारे डेटा को ये एज ए cross product की तरह या आपस में उन सब की जैसे मेनी टू मेनी कनेक्टिविटी करके एक आउटपुट टेबल क्रिएट करता है। यानी कि इन शॉर्ट कोई भी दो टेबल जब आप लेते हैं और उन पर कार्टेशियन operation परफॉर्म करेंगे तो उन दोनों टेबल में जितना भी डेटा मौजूद है वो सारा डेटा जो है आपस में एक दूसरे के साथ मेनी टू मेनी रिलेशनशिप बना लेता है। इसे आप एक तरह से फुल आउटर ज्वाइन भी समझ सकते हैं, लेकिन फुल आउटर ज्वाइन में जहाँ पे कोई वैल्यू नहीं होती थी वहाँ पे नल प्रिंट हो जाता है, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं होगा। यहाँ पे क्या होगा, जहाँ पे कोई वैल्यू नहीं है, ठीक है, वो उसको एक्सेप्ट ही नहीं करेगा। कैसे, अभी हम आगे देखेंगे इन दोनों टेबल पे operation परफॉर्म करके, ठीक है। लेकिन अपने हर वीडियो की तरह इस वीडियो में भी मैं रिपीट कर रहा हूँ कि ये जो अभी हम ऑपरेशंस परफॉर्म कर रहे हैं ये रिलेशनल अलजेब्रा के ऑपरेशंस है, यानी कि ये कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं है my S Q L queries की तरह, ये सिर्फ और सिर्फ थ्योरेटिकल रिप्रेजेंटेशन है जो कि DBMS का लेआउट या एक तरह से हम बोल सकते हैं कि ब्लूप्रिंट तैयार करने के काम में आता है, ठीक है। सो ये चीज़ हमेशा याद रखिएगा, जब भी मैं वर्ड काम में लूँ कि एग्जीक्यूट या आउटपुट, तो ऐसा नहीं है कि वहाँ पे ये कोई क्वेरी की तरह रन करके आउटपुट शो करेगा, ये सिर्फ एक कमांड शो करता है, ठीक है। अब यहाँ पे दो टेबल्स बनी हुई है, स्टूडेंट एंड बुक्स, ठीक है। हम जो नॉर्मल स्कूल, नॉर्मल जो स्टूडेंट और लाइब्रेरी टेबल काम में लेते थे वो यहाँ नहीं लेंगे क्योंकि cross product का आउटपुट काफ़ी वास्ट हो जाता है, ठीक है। इसलिए मैंने दो छोटी छोटी टेबल ली है, स्टूडेंट टेबल और बुक्स टेबल। स्टूडेंट के अंदर दो कॉलम है, एस I D और नेम, और S I D zero one zero two, name ले ली राज और अजय। बुक्स के अंदर जो है बुक I D, name और बुक I D में है zero eighty two one one two, name हो गया हिंदी और मैथ्स। ये दो टेबल्स मैंने बना रखी है, ठीक है। अब यहाँ पे मैं इन दोनों का कार्टेशियन जो है operation परफॉर्म करके मैं आपको दिखाता हूँ। तो क्वेरी बहुत सिंपल है, इसके लिए मुझे खाली क्वेरी देनी होगी, यानी कि मुझे इन दोनों की क्वेरी अगर मैं लिखता हूँ यहाँ पे तो ये हो जाएगा आपका स्टूडेंट कार्टेशियन आपका हो जाएगा बुक्स, ठीक है। देखिए कुछ स्टूडेंट ये बाबा, जैसे कुछ स्टूडेंट ने पूछा अक्सर रिलेशन और टेबल में डिफरेंस क्या है, ठीक है। तो वैसे तो अगर हम DBMS की बात करें, डेटाबेस की बात करें, तो रिलेशन का मतलब ही टेबल होता है, क्योंकि टेबल के अंदर जो भी डेटा होता है, जैसे यहाँ पे जो भी डेटा है इंटरकनेक्टेड है, रिलेटेड है, कैसे? ये जीरो वन क्या है, ये एस I D है। ये एस I D किसका है, ये राज का है। तो राज क्या है, राज स्टूडेंट का नेम है। इस तरह से सारा डेटा आपस में इंटरलिंक्ड है। तो फिर ये जीरो वन और जीरो टू आपस में इंटरलिंक्ड है? जी हाँ, क्यों? क्योंकि ये दोनों ही स्टूडेंट्स के रोल नंबर है, यानी कि यहाँ पे दोनों नेम लिखे दोनों ही स्टूडेंट से बिलोंग करते हैं, स्टूडेंट कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। तो रिलेशन और टेबल डेटाबेस के अंदर एक ही होते हैं, लेकिन यहाँ पे बार बार अलग तरह से डिफाइन करने का मतलब क्या है कि या तो आप डायरेक्ट टेबल पे भी जो है ये ऑपरेशंस परफॉर्म कर सकते हैं या फिर दो अलग अलग क्वेरीज पे भी। हालांकि Cartesian Product जो है, कार्टेशियन operation जो है वो आपका दो अलग अलग कंडीशन पे अप्लाई नहीं होगा, वो सीधा टेबल पे अप्लाई होता है, ठीक है। या फिर आप यूँ कर सकते हैं कि जैसे हमने यूनियन का जो एग्जाम्पल दिया था, ठीक है, यूनियन के अंदर हमने क्या किया था, हमने दिया था आर यूनियन एस, ठीक है, यानी कि दो टेबल का यूनियन करना है, साथ के साथ हम दो कंडीशन का भी यूनियन कर सकते थे। कैसे कि अगर मैं यहाँ पे स्टूडेंट और बुक्स वाली टेबल का यूनियन करूँ तो दोनों का डेटा मर्ज होकर शो हो जाएगा, ठीक है। या फिर मैं दो कंडीशन का दे सकता था कि स्टूडेंट टेबल में से तो खाली जो है एस I D लो, ठीक है, एस I D student, और उसका यूनियन कर देता मैं पाई बुक आईडी, और ये मैं ले लेता बुक्स टेबल में से। तो यहाँ पे क्या हुआ कि मैंने दो अलग-अलग टेबल्स के ऊपर कंडीशन अप्लाई करी है और उन दोनों कंडीशन का भी मैं यूनियन कर सकता हूँ। तो यहाँ पे ये जो हम कंडीशन अप्लाई करते हैं तो उसे रिलेशन बोला जाता है, यानी कि डेटाबेस के अंदर रिलेशन एज ए टेबल भी रिप्रेजेंट होता है और साथ के साथ ये जो स्टेटमेंट जो यहाँ पे हमने जनरेट किया है ये भी रिलेशन में काउंट होता है। तो ये थोड़ा सा आप ध्यान रखिएगा, कंफ्यूज मत होइएगा। क्वेरी अगर दे रखी है तो वहाँ पे ये आपको फाइंड आउट करना है कि ये टेबल है या टेबल के अंदर की कोई क्वेरी है। वो पहचानना बहुत सिंपल है। अगर कोई स्टेटमेंट दे रखा है तो वो स्टेटमेंट नीचे दे रखा होगा एंड then जो है टेबल का नाम थोड़ा सा ऊपर की तरफ दे रखा होगा। इससे आप पहचान सकते हैं कि ये टेबल नेम है और ये स्टेटमेंट है या वो कंडीशन है जो इस टेबल पे अप्लाई हुई है, ठीक है। और अगर आप डायरेक्ट अगर हम बात कर रहे हैं डायरेक्ट टेबल, तो ये देखिए ऑपरेटर और दोनों ही टेबल्स के नाम इक्वल एक जैसे लेवल पे होंगे। इस तरह से आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि किसी भी कंडीशन या किसी भी स्टेटमेंट में या operation में जो हमें डेटा दे रखा है वो टेबल्स हैं या फिर रिलेशंस हैं, ठीक है। लेकिन नॉर्मल कंडीशन में जैसे यहाँ पे ये एज ए रिलेशन भी रिप्रेजेंट हो रहा है और एज ए टेबल भी, लेकिन यहाँ पर ये बहुत क्लियर है कि ये दोनों एज ए रिलेशन रिप्रेजेंट हो रहे हैं। क्यों? क्योंकि ये जो यूनियन operation है ये दोनों टेबल पे परफॉर्म नहीं हो रहा है। इस टेबल के अंदर से खाली बुक आईडी लेना है और इस टेबल में से खाली एसआईडी लेना है, इन दोनों का यूनियन करके शो करना है। तो ये चीज़ हमेशा ध्यान रखिएगा और परेशान मत होइएगा। तो अब हम लौट आते हैं फिर से हमारे Cartesian Product के ऊपर, ठीक है। स्टूडेंट और बुक्स टेबल का Cartesian Product रिप्रेजेंट करना है, ठीक है। तो अब इसका आउटपुट कैसा आना चाहिए वो हम देख लेते हैं। वो कुछ ऐसा आएगा, ये काफ़ी बड़ा होने वाला है तो ध्यान से देख लीजिएगा, आराम से, परेशान मत होइएगा, ठीक है।
ठीक है, सबसे पहले स्टूडेंट टेबल आगे लिखी हुई तो स्टूडेंट के कॉलम्स पहले आ जाएंगे, एट्रीब्यूट्स पहले आ जाएंगे, S I D and name. ठीक है, आप लोगों को कंफ्यूजन ना हो इसलिए मैं इसको बुक नेम कर देता हूँ। अब दूसरी के, अब जो है दूसरी टेबल जो दूसरी तरफ लिखी हुई है राइट हैंड साइड में, उसके एट्रीब्यूट्स के नाम या कॉलम्स के name, B I D and book name. ठीक है, अब हम सबसे पहले इस वाली टेबल के अंदर पहली रो जो है वो एज इट इज लिख देंगे जीरो वन एंड राज। ठीक है, अब ये जीरो वन राज जो है वो इन दोनों ही रो के साथ में क्रॉस प्रोडक्ट क्रिएट करेगा। कैसे, ये देख लीजिए, जीरो एटी टू हिंदी, ठीक है, और वापस आएगा अब जीरो वन राज, एक मिनट में लिख देता हूँ फिर समझाता हूँ, जीरो वन राज, ठीक है, वन वन टू, ठीक है, हमारा हो गया मैथ्स। ठीक है, अब क्रॉस प्रोडक्ट क्या करता है, ठीक है, क्रॉस प्रोडक्ट एक्चुअली दोनों ही टेबल जिनके ऊपर क्रॉस operation अप्लाई किया है उनके सारे एंटिटीज़ का many to many relationship create कर देता है। कैसे, मैं इसको जो है यहाँ पे अगर आपको शॉर्ट में समझाऊँ, ये है मेरी स्टूडेंट टेबल जिसके अंदर zero one and zero two, मैं नेम नहीं लिख रहा हूँ, खाली समझाने के लिए एग्जांपल दे रहा हूँ। ये स्टूडेंट टेबल है और ये जो है मेरा यहाँ पे ये बुक्स टेबल है, इसके अंदर मैं ले लेता हूँ एटी टू, ठीक है, और वन वन टू। ठीक है, अब यहाँ पे जब भी मैं इन पे क्रॉस operation परफॉर्म करूँगा तो एक्चुअली मैनी टू मैनी, यानी कि ये इससे भी जुड़ गया और ये इससे भी जुड़ गया, उसी तरह से ये इससे भी जुड़ गया और इससे भी जुड़ गया, कुछ इस तरह का operation परफॉर्म होगा। तो यहाँ पे इसीलिए मल्टीपल रिजल्ट क्रिएट हो रहे हैं। तो पहले जीरो वन राज, ये पूरी रो जो है फर्स्ट वाली रो जीरो एटी टू हिंदी, इससे इंटरसेक्ट हुई, ठीक है, सॉरी इससे जो है क्रॉस प्रोडक्ट के, इससे जो है इसका क्रॉस प्रोडक्ट जो है वो अप्लाई हुआ, एंड then वापस जीरो वन राज, उसका जो वापस सेकेंडरी जो रो है हमारी वन वन टू मैथ्स, उसके साथ भी जो है क्रॉस प्रोडक्ट अप्लाई हुआ। तो इस तरह से यहाँ पे दो रो क्रिएट हुई। अब सेम चीज़ जो है वो नीचे वाली रो के साथ भी होगी। जीरो टू मैं दो वन लिखे देता हूँ, अजय एंड अजय, ठीक है, एंड यहाँ पे वापस zero eighty two and one one two, ठीक है, हिंदी एंड मैथ्स। ठीक है, तो ये जो है ये मेरा टेबल इस तरह से तैयार होगा। टोटल मिला करके जो आउटपुट टेबल आएगा उसके अंदर चार कॉलम होंगे, ठीक है, एंड टोटल मिला के फाइव रोज हो जाएगी। ठीक है, तो इस तरह से जिन भी दो टेबल के ऊपर Cartesian Product अप्लाई किया जाएगा, कार्टेशियन operation परफॉर्म किया जाएगा, उन दोनों टेबल के अंदर मौजूद एंटिटीज सामने वाली टेबल के साथ में many to many relationship create कर लेगी, जिसमें हर एक एंटिटी सामने वाली टेबल के हर एक एंटिटी से कनेक्टेड हो जाएगी और इस तरह से मुझे क्रॉस प्रोडक्ट जो है शो होगा। ठीक है, हमने एसक्यूएल क्वेरी के टाइम पे भी इसे देखा था, जब हम ज्वाइन अप्लाई करते थे, ज्वाइन operation, जिसे हम क्रॉस ज्वाइन भी बोल सकते थे। ठीक है, क्रॉस ज्वाइन का वीडियो जो है हम बना चुके हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।
तो क्रॉस ज्वाइन में भी क्या होता था कि जो दोनों टेबल जिनके बीच में क्रॉस ज्वाइन अप्लाई किया जाता था, या ठीक है, या जिन भी इंडिविजुअल कॉलम्स के ऊपर भी हम ये अप्लाई करते थे तो उनका क्रॉस ज्वाइन हो जाता था, ठीक है। तो क्रॉस ज्वाइन के थ्रू जो भी टेबल बनती है एक्चुअली प्रैक्टिकली उसका कोई इतना यूटिलाइजेशन नहीं है। ये खाली टोटल नंबर ऑफ मैक्सिमम, हम ये कह सकते हैं total maximum number of possible solution या आउटकम्स हम जनरेट कर सकते हैं कि भाई दो टेबल से इनका अगर हम टोटली कितनी कनेक्टिविटी आपस में कर सकते हैं, ठीक है। इसके लिए क्रॉस प्रोडक्ट हमने अप्लाई किया तो हमें पता लग गया टोटली इस तरह से इतनी तरह से कनेक्टिविटी कर सकते हैं। तो क्रॉस प्रोडक्ट सिर्फ और सिर्फ जो है maximum number of possible connectivity वही शो करने के काम में आता है, ठीक है। तो इस तरह से इन्हें हम अप्लाई कर सकते हैं। तो ये तो डायरेक्ट हमने टेबल्स पे अप्लाई किया, अब हम चाहे तो इनको कॉलम के साथ भी अप्लाई कर सकते हैं। कैसे कि ये तो पूरी टेबल थी, अगर मैं यहाँ पे चाहता तो मैं इस क्वेरी के अंदर थोड़े से चेंजेस कर देता। कैसे कि भाई पाई, ठीक है, एस आई डी, ठीक है, ये मुझे लेना है स्टूडेंट टेबल से, इसका कार्टेशियन करो पाई, ठीक है, बुक आईडी टेबल से, मतलब बुक आईडी, और ये हो गया बुक्स टेबल से। तो मैंने इंडिविजुअल कॉलम भी ले लिए, तो इसका आउटपुट कुछ ऐसा बनता, ये जो है एस आई डी और बी आई डी इन्हीं वैल्यूज़ को कंबाइन करके बनता। तो मैं यहाँ एक बार शॉर्ट में बताता हूँ मैं, ठीक है, एस आई डी और बुक आईडी, ठीक है, और साथ चारों सॉल्यूशन, चारों जो है वो ऑपरेशंस परफॉर्म हो जाते हैं, zero one zero one zero two zero two zero eighty two, ठीक है, zero eighty two one one two and one one two. तो इस तरह से भी जो है हम इंडिविजुअल कॉलम्स पे भी अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे भी आपस कुछ चीज़ें जो ध्यान रखने वाली है, अगर आप इंडिविजुअल कॉलम्स ले रहे हैं तो कोशिश ये कीजिएगा कि कार्टेशियन ऑपरेटर के लेफ्ट एंड राइट दोनों ही तरफ जो आप कॉलम्स अप्लाई कर रहे हैं उनके नंबर ऑफ कॉलम्स इक्वल होए। यहाँ पे डेटा टाइप से कोई लेना देना नहीं, but number of columns equal रहेंगे तो रिजल्ट समझने में आसानी आसानी रहेगी, ठीक है। जैसे यहाँ पे मैं एस आई डी और नेम दोनों ले लूँ, इधर से खाली बुक आई डी ले लूँ तो ये मर्जर करके डेटा तो शो कर देगा, लेकिन उससे क्या होगा एक्चुअली ये खाली टेबल देख के समझ में नहीं आएगा कि कौन सा कॉलम किस टेबल से बिलोंग कर रहा है, ठीक है। तो कोशिश ये कीजिएगा कि अगर आप इंडिविजुअल कॉलम्स ले रहे हैं तो नंबर ऑफ कॉलम्स इक्वल रखिएगा, लेकिन अगर कंडीशन की डिमांड के अकॉर्डिंग नंबर ऑफ कॉलम्स जो है अनइक्वल रखना पड़े तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, वो इस तरह से Cartesian Product जो है अप्लाई हो जाएगा। तो इस वाले वीडियो में हमने देखा क्रॉस प्रोडक्ट या Cartesian Product कैसे वर्क करता है और किस तरह से जो है हम उससे आउटपुट जनरेट कर सकते हैं। लेकिन वापस मैं रिपीट कर रहा हूँ कि ये कोई प्रैक्टिकल लैंग्वेज नहीं है, ये एक थ्योरेटिकल लैंग्वेज है जो कि सिर्फ और सिर्फ फॉर्मेट क्रिएट करने के काम में आती है। मैं अगर ऐसी क्वेरी लिख करके दूंगा तो एसक्यूएल प्रोग्रामर को पता लगेगा कि भाई मुझे क्या क्वेरी चाहिए, दोनों टेबल के सारे डेटा को मर्ज करने वाली क्वेरी चाहिए।
ठीक है, और अगर मैं ये क्वेरी लिख के दूंगा तो उसको भी समझ में आ जाएगा प्रोग्रामर को कि भाई मुझे एस I D और बुक I D का ही मर्जअप कराना है। तो यहाँ पे कुल मिलाकर के ये जो है ये प्रोग्रामर्स को एक तरह से आइडेंटिफिकेशन देने के लिए कि भाई किस तरह का एसक्यूएल क्वेरी हमको चाहिए, या फिर एक तरह से कि भाई हमारे डेटाबेस में क्रॉस प्रोडक्ट के थ्रू कितने ऑपरेशंस परफॉर्म हो सकते हैं, ये फाइंड आउट करने के लिए। तो ये सिर्फ और सिर्फ थियोरेटिकल रिप्रेजेंटेशन है। अगर आप प्रैक्टिकल परफॉर्म करना चाहते हैं तो आपको एसक्यूएल के अंदर कमांड्स फॉलो करने होंगे। हमने एसक्यूएल कमांड्स के ऊपर पूरी सीरीज तैयार कर दी है, उनके सारे वीडियोस के लिंक ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं, जहां से आप उन्हें विजिट कर सकते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूं इस वाले वीडियो के अंदर आपको क्रॉस जो, क्रॉस operation जो है या फिर कार्टेशियन operation जो है ये पूरी तरह से समझ में आ गया होगा। ठीक है, एक और चीज़, स्टूडेंट अक्सर कहते हैं कि सर ये यूनेरी Binary क्या लिखा हुआ है Relational अलजेब्रा में। जब भी किसी ऑपरेटर के आगे यूनेरी लिखा है यानी कि वो operation किसी सिंगल टेबल पे या सिंगल रिलेशन पे भी अप्लाई हो जाएगा। और किसी अगर ऑपरेटर या operation के आगे Binary लिखा मतलब वहाँ पे एटलीस्ट दो, एटलीस्ट दो टेबल या फिर दो रिलेशन चाहिए ही चाहिए, उससे ज़्यादा भी हो सकता है। ठीक है, कैसे हम सारे ऑपरेटर्स को या फिर मोस्ट ऑफ ऑपरेटर्स को मिक्स एंड मैच करके मल्टीपल टेबल्स या मल्टीपल रिलेशंस के ऊपर भी operation परफॉर्म कर सकते हैं। ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए हमने जो प्रीवियस वीडियोस बनाए हैं Relational अलजेब्रा के, आप वो देख सकते हैं। ठीक है, तो इस वीडियो के लिंक, इस वीडियो के जो नोट्स हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हो जाएंगे। हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आप इसी तरह के वीडियोज़ को देखना चाहते हैं। The crazy programmer की तरफ से आज के लिए बस इतना ही।